नमस्कार, मैं आर के जायसवाल और आप देख रहे हैं JANMAT KI PUKAR। दिवाली में लोग पटाखे छोड़ते हैं, दीपावली मनाते हैं, बच्चे तो उसके बगैर रहते नहीं हैं। मगर मैं एक सोसाइटी में मौजूद हूँ जहाँ पर जानने आया हूँ कि बगैर पटाखों के लोग कैसे दिवाली मनाएंगे और क्या-क्या तैयारियाँ कर रखी है दिवाली के लिए। तो हमारे साथ मौजूद हैं राजस्थली अपार्टमेंट सोसाइटी के प्रधान रमेश बजाज जी। बजाज जी,
जायसवाल जी, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामना आपके साथ आए हुए टीम को पूरी पूरी बधाई और शुभकामना है। आज आपने ये प्रश्न बहुत ही अच्छा किया। जो अभी वर्तमान स्थिति है देश की, उसमें पॉल्यूशन का बहुत बड़ा जैसे कि महत्व है, जिससे कि हमारे सेहत पर असर पड़ रहा है, बुरा असर पड़ रहा है। हम लोगों ने दिवाली के ऊपर एक मतलब महान पर्व को देखते हुए निर्णय लिया है सोसाइटी में कि पर्व तो बच्चों का पर्व है, खुशी से मनाएं, लेकिन पटाखे न छोड़ें। सरकार के दिशा निर्देश के अनुसार हम लोगों ने निर्णय लिया है कि ये पटाखे नहीं छोड़ना है और इसमें आनंद लेना है, दूसरे ढंग से लेना है और मतलब सभी लोग का सहयोग करना है, क्योंकि बड़े बुजुर्ग बच्चे जितने हैं इसका इसका असर स्वास्थ्य पर पड़ रहा है। पॉल्यूशन एक हमारे लिए मतलब पूरे महामारी के रूप में फैलती जा रही है। सरकारें भी ध्यान दे रही है, कोर्ट भी ध्यान दे रहा है और हमें भी सरकार के दिशा निर्देश को पालना मानना चाहिए, जिससे कि ये आने वाले समय में हमारे ऊपर ही बुरा असर पड़ने वाला है। अगर हम ध्यान नहीं देंगे तो इसका बहुत ही दुष्परिणाम होगा। इसलिए इस पर ध्यान देने के लिए हम लोगों ने निर्णय लिया है कि सोसाइटी में सौहार्दपूर्ण वातावरण में दिवाली मनाई जाए और मतलब लेकिन पटाखे न छोड़े जाए।
प्रधान जी, छठ पूजा का भी तैयारियां जोरों शोर से सरकार भी कर रही है और हर जगह जगह इसकी तैयारियां शुरू हो गई है। तो आप भी छठ पूजा का आयोजन करते हैं, इसको लेकर क्या तैयारियां हैं?
छठ पूजा हमारे पूर्वांचल के लिए एक बहुत बड़ा महत्व है और वहाँ महान पर्व है। छठी मैया हम लोग को पूरे जोश शोश से हर साल की भांति इस साल भी मनाने के लिए अपना आशीर्वाद दे रही हैं। जायसवाल जी, आप भी हमारे पूर्वांचल से हैं। मैं छठ की मैया की तरफ से आपको पूरा पूरा इसके लिए आभार व्यक्त करता हूं कि आपने इस इंटरव्यू को कवर किया है और आपका आने वाला दिन शुभ हो। सोसाइटी निवासी पूरी तरह से इसमें तन मन धन से लगे रहते हैं। हमारे सोसाइटी में पॉन्ड्स बनाते हैं हम लोग, उसमें विधिवत अपनी व्यवस्था के साथ करते हैं। पूरे जितने भी अपने लोग हैं छठ मैया को मनाने वाले, हमारे अगल बगल के लोग, हमारे करीब के लोग आते हैं और विशेष रूप से हम सांस्कृतिक कार्यक्रम करते हैं, कवि सम्मेलन करते हैं, मुशायरा करते हैं, जो भी इसमें प्रोग्राम होना चाहिए जिससे कि लोगों को आनंदित किया जाए, मनोरंजन किया जाए और माँ का आशीर्वाद बृहत रूप से मिले, इसकी तैयारी हम लोग करते हैं। धन्यवाद।
प्रधान जी, बात पूर्वांचल की और बिहार की हो रही है और नीतीश कुमार का ना हो तो बात ही नहीं है, क्योंकि नीतीश कुमार का एक बयान आया है कि किस तरीके से उस बयान को आप लोग देखते हैं, क्योंकि जगह जगह विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं।
ये देश के लिए, प्रदेश के लिए या पूरे मतलब राष्ट्र के लिए ये दुष्परिणाम परिणाम है। व्यापक व्यापक रूप से इसका विरोध होना चाहिए। महिलाएं भी हमारी शक्ति, मातृशक्ति है, उनका सम्मान होना चाहिए। किसी जात, किसी धर्म के मजहब से ऊपर उठ के हमें मानवीय दृष्टिकोण से इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए। नीतीश जी ने अगर इस तरह का बयान दिया इस पर्व के मौके पे तो ये खेद का विषय है। मेरे समझ से उनको इस बात पे <clears throat> अफसोस जाहिर करना चाहिए और लोगों से माफ़ी मांगनी चाहिए, जिससे कि वातावरण सौहार्दपूर्ण बना रहे।
तो हमारे साथ बात कर रहे थे राजस्थली सोसाइटी के प्रधान रमेश बजाज जी। प्रधान जी।
ये मैं पुनः जायसवाल जी आपको इस बात के लिए आभार व्यक्त करता हूँ। राजस्थली निवासियों को इस बात के लिए मैं पूरा पूरा आभार व्यक्त करता हूँ। दिवाली और छठ के मौके पर अपनी पूरी शुभकामना देता हूँ। देशवासियों को इसके लिए पूरी शुभकामना देता हूँ। हमें पूरे पूरे व्यवस्था के साथ कोई भी अव्यवस्थित काम नहीं करना है, जिससे कि हमारे रंग में भंग डले और हमारे पर्व के मौके मौके पर हमें परेशानी का सामना करना पड़े। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपने लोगों का प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ कि इस पर्व का आनंद पर्व की तरह लें, कोई भी हुड़दंग न करें, सभी लोगों का सम्मान करें, नीचे तब नीचे और ऊंचे का कोई ख्याल न रखें, अपने लोगों का जितना हो सके, गरीब लोगों का हो चाहे अपने सहयोगी लोगों का हो, जो बन पड़े छठ के अवसर पर सहयोग करें। इन्हीं शब्दों के साथ हम आपका आभार व्यक्त करते हैं और राजस्थली निवासियों को हम इसकी शुभकामना देते हैं दिवाली की, इस महान पर्व की और छठ की और आने वाले पर्वों के लिए हम उनको बधाई देते हैं। धन्यवाद।
तो हमारे साथ बात कर रहे थे राजस्थली अपार्टमेंट सोसाइटी के प्रधान रमेश बजाज जी। राजस्थली अपार्टमेंट में आइए जानते हैं राजन बजाज जी से किस तरीके से दिवाली को सेलिब्रेट कर रहे हैं।
Wish you all very happy Diwali. इस बार हम लोग ग्रीन दिवाली सेलिब्रेट करेंगे। पटाखे बिल्कुल नहीं फोड़ेंगे। दिल्ली में पोल्यूशन को देखते हुए हमने डिसाइड किया है कि हम ग्रीन दिवाली सेलिब्रेट करें और सब परिवार मिलकर पूजा करें माता लक्ष्मी की। और और हम मैं सभी राजस्थानी निवासियों को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ।
जी, क्या नाम है आपका?
Ayushi Bajaj. Happy Diwali to all. हम रात में दिए जला के लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा करते हैं। सारे परिवार साथ मिल के साथ बैठ के पूजा करते हैं। सारे खुशियों की दिवाली मनाते हैं। फिर उसके बाद बड़ों का आशीर्वाद लेके अपनी दिवाली को हार्दिक शुभकामनाएँ।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।